हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है rishi theme customization. तो आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि rishi theme का कस्टमाइजेशन कैसे करते हैं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि rishi theme को कैसे कस्टमाइज किया जाता है। ठीक है गाइस, rishi theme के केस में थोड़ा सा यहाँ पर कुछ थोड़े चेंजेस रहेंगे। नॉर्मली हम जिस तरीके से थीम को इंस्टॉल करेंगे वैसे हम यहाँ पर इंस्टॉल नहीं करने वाले, थोड़ा सा चेंजेस है तो वो मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। और गाइज उससे पहले मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूँ एक वीडियो, अगर आप एक ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक कंप्लीट वीडियो बनाया मैंने, how to start a WordPress blog on Bluehost. Bluehost की होस्टिंग खरीद के आप किस तरीके से एक वर्डप्रेस ब्लॉग पूरा कंप्लीट बना सकते हैं और एडसेंस अप्रूवल के लिए वो ब्लॉग कैसा होना चाहिए, सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर बताया है। हर एक नेसेसरी पेजेस को कैसे क्रिएट किया जाता है, सारा कंटेंट कैसे निकाला जाता है, सब कुछ मैंने इसके अंदर आपको बताया हुआ है। एसएसएल सर्टिफिकेट, सीडीएन, जो भी रिक्वायर्ड चीजें हैं, सब कुछ इस वीडियो में मैंने कवर किया है। ठीक है, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिस्काउंट लिंक मिलेगा वेब होस्टिंग का, जहां से आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड कराती है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। और गाइस इसके अलावा आपको मिलेगा free domain, free premium Cloudflare, CDN, और आपको यहाँ पे free SSL certificate, email marketing tool, SEO tools. इसके अलावा आपको 100 से भी ज्यादा थीम्स मिलेंगे, ठीक है, स्टॉक इमेजेस मिलेंगे और साथ में आपको डेली बैकअप्स देखने को मिलेंगे, फ्री डेली बैकअप्स देखने को मिलेंगे और डोमेन प्राइवेसी भी आपको फ्री मिलेगी और फ्री वेबसाइट माइग्रेशन भी मिलेगा। तो ये सारे ऑफर्स जो है आपको एक ही वेब होस्टिंग में मिलने वाला है। और गाइज उसका जो डिस्काउंट लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अनलिमिटेड बैंडविड्थ और स्टोरेज भी 50 जीबी का एसएसडी स्टोरेज। तो गाइज ये सब कुछ आपको सिर्फ और सिर्फ मतलब यूं मान के चलो कि आपको महीने के कुछ वन सिक्सटी नाइन रुपीज के अंदर अंदर ये सब चीजें मिल जाएगी। और गाइज इससे आप अपना बिजनेस या ब्लॉग जो स्टार्ट करना चाहते हो कर सकते हो। ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो तो ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। ठीक है, तो चलिए अब हम शुरू कर देते हैं। सबसे पहले हमें rishi theme को इंस्टॉल करना है। अभी फिलहाल हम अपने साइट को एक बार चेक कर लेंगे कि साइट किस तरीके से दिखती है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारा बेसिक सा जो बाय डिफॉल्ट थीम इंस्टॉल होता है 2023 में, ये वो वाला थीम है जो कि कहीं ना कहीं यार बहुत खराब लग रहा है। ठीक है, तो हम इसको चेंज करेंगे अभी। तो चलिए सबसे पहले जाएंगे अपीयरेंस में और यहाँ पे जाएंगे थीम्स में और यहाँ पर आपके पास ऐड न्यू का ऑप्शन है। तो आप देखोगे अगर मैं यहाँ पर ऋषि टाइप करता हूं तो यहाँ पर rishi theme अवेलेबल नहीं है, है ना। ये दिक्कत है rishi theme के साथ कि यहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है। लेकिन गाइज मैंने आपको शुरू में ही कहा था rishi theme को अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो हम किसी दूसरे तरीके से करेंगे। तो मेरे पास यहाँ पर rishi theme डाउनलोडेड है, ठीक है। और अगर आप rishi theme को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको टाइप करना है गूगल पर rishi theme और यहाँ पर, ओ सॉरी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो site identity, colour setting, typography setting और सारा जो आप चेंजेस करना चाहते हो अपने साइट में वो सब कुछ आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। साइट आइडेंटिटी मैंने क्लिक किया, ठीक है, तो अभी यहाँ पर आ गए कस्टमाइजेशन वाले पेज पे और यहाँ से हम इसको हर एक चीज को, हर एक छोटी से छोटी चीज, बड़ी चीज, हर चीज को हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है। लोगो से लेके हर एक चीज को हम यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। जैसे लोगो अपलोड करना है आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, टाइटल लोगो दोनों दिखाना चाहते हो तो वो दिखा सकते हो, ठीक है। जो जो भी चीज आप करना चाहते हो सब कुछ यहाँ पर आप कर सकते हो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक बार के लिए इसे क्लोज करेंगे, ठीक है। हम जाएंगे स्टार्टर साइट्स पे और यहाँ पर हमें स्टार्टर साइट्स देखने को मिल जाएंगे और इंस्टॉल ऋषि स्टार्टर टेम्पलेट्स पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हमें बहुत सारे प्रो वर्जन मिलेंगे और फ्री वर्जन भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करने पे और भी फ्री वर्जन आएंगे, प्रो भी देखने को मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऑल में जाएंगे और यहाँ पे फ्री सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें अभी फिलहाल चाहिए फ्री, ठीक है। तो हमने सॉरी फ्री सेलेक्ट कर लिया है। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे टॉप पे जो भी फ्री वाले थे वो सारे टॉप पे आ चुके हैं, ठीक है। अब इनमें से आपको जो भी चाहिए वो सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये मैगजीन है, यहाँ पर हमारे पास ऋषि बिजनेस के लिए अलग से थीम है और अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक और शिपिंग कंपनी के लिए अलग से मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर फोटोग्राफी और फोटोग्राफी का एक और मिल जाता है हमें, यहाँ पे अफिलिएट मार्केटिंग के लिए अलग से मिल जाता है। अफिलिएट मार्केटिंग के लिए अलग से मतलब ये भी ब्लॉग का ही है, ठीक है। आप इसको मतलब यूं मत सोचो कि आप अफिलिएट वेबसाइट के लिए कर सकते हो, ये ब्लॉग थीम है एक्चुअल में, ये ब्लॉग थीम है। और ये मिनिमल एजेंसी करके एक और है, ठीक है। और सॉफ्टवेयर कंपनी का ये यहाँ पर आपको अलग से देखने को मिल जाता है। तो चलिए आज के आज के लिए इस वीडियो में हम सॉफ्टवेयर कंपनी का ये इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये सॉफ्टवेयर कंपनी का कुछ इस तरीके दिखता है। इंपोर्ट कंप्लीट साइट और इंपोर्ट अबाउट टेम्पलेट, ये दो ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। आप आपको अगर अबाउट चाहिए, सर्विसेज चाहिए, आपको जो भी टेम्पलेट को आपको इंपोर्ट करना है वो आप कर सकते हो। नहीं तो अगर आप चाहते हो कि पूरी साइट को ही इंपोर्ट करना है तो पूरी साइट को इंपोर्ट करेंगे हम, ठीक है। इंपोर्ट कंप्लीट साइट पर क्लिक कर देंगे और डिलीट प्रीवियसली इंपोर्टेड साइट अगर ऐसा कुछ है तो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं एक बार सेलेक्ट कर लूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। इंपोर्ट पर क्लिक कर लेंगे और अब ये शुरू हो गया है। तो जो भी रिक्वायर्ड प्लगइन्स होंगे वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल करेगा, एक्टिवेट करेगा, कंटेंट लेकर आएगा। जो भी कंटेंट हमने उधर देखा था, जो इमेजेस थी, जो टेक्स्ट लिखा हुआ था, सब कुछ ये इंपोर्ट कर लेगा।
ओके गाइस, तो इंपोर्ट हो चुका है, द वेबसाइट इंपोर्टेड सक्सेसफुली। ठीक है, अब हम इस पर क्लिक करके साइट को देख सकते हैं, लेकिन हमने पहले से साइट ओपन करके रखा हुआ है। इसको रिफ्रेश करने का जो मजा है ना, उस पर क्लिक करके देखने में नहीं आता है। तो अब हम डिफरेंस देखने वाले हैं, तो रिफ्रेश कर लिया। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर आपका जो कंप्लीट साइट है वो यहाँ पर आपको दिख रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिंपली ये सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब क्या है कि इस साइट का जो कंप्लीट डिजाइन है आपके सामने है, इसके अंदर अब हमें चेंजेस लाने हैं। ठीक है, अब इसमें अगर आप देखोगे तो rishi theme में अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि हर एक मेन्यू आइटम आपको यहाँ पे दो दो बार दिखाई दे रहा है। ठीक है, आप इसको चेंज कर सकते हो सिंपली, क्योंकि ये यहाँ पर इसलिए दो बार दिखाई दे रहा है क्योंकि इंपोर्ट के टाइम पे कुछ तो प्रॉब्लम हुई है, इस वजह से ये आपको यहाँ पे दो दो बार दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन ये भी रहता है कि या तो हम इसको मेन्यू में जाके इस चीज को ठीक करें, या फिर हमारे पास ये ऑप्शन रहता है कि हम इसको दोबारा इंपोर्ट कर लें। ठीक है, अगर मैं इसको दोबारा इंपोर्ट कर लेता हूं तो ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो मैं एक बार इसको दोबारा इंपोर्ट कर लेता हूं, तो चलिए देख लेते हैं। ओके गाइस, तो दोबारा ये इंपोर्ट हो चुका है और मैंने यहाँ पर हमारे साइट को रिफ्रेश कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वो जो चीजें डबल डबल आ रही थी वो सारी चीजें सही हो गई है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप उस मेन्यू को एडिट करके कर सकते हो या फिर आप एक बार दोबारा इंपोर्ट कर ले। ये प्रॉब्लम मैंने दो बार देखी है rishi theme में कि ये ऐसी चीजें होती है, जब आप एक बार फर्स्ट टाइम जब आप इंपोर्ट करते हो तब आपको सारे मेन्यू आइटम जो है दो दो बार दिखा देते हैं, और उसके बाद आप अगर दोबारा उसको इंपोर्ट करोगे तो आपकी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। और मैं सजेस्ट करूंगा कि आप उसे दोबारा ही इंपोर्ट कर लो इंस्टेड ऑफ कि आप मेन्यू में जाके कोई एडिट करो, क्योंकि उसमें आपको टाइम कंज्यूमिंग ज्यादा रहेगा वो। ठीक है, तो चलिए अब ये प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो चुका है, हम इसको क्लोज कर देंगे एक बार और इसके बाद डैशबोर्ड में आ जाएंगे। अब आप देख सकते हो कि किसी भी थीम में, किसी भी थीम में ध्यान सुनना, आपके पास दो तरह के कस्टमाइजेशन होते हैं। एक तो यह है कि आप इस थीम को जाके कस्टमाइज कर सकते हो अपने अपीयरेंस में जाके, यहां से आप कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। और दूसरा होता है कि आपको ये जो कुछ भी आपको देखने को मिल रहा है, ये बटन है, ये टेक्स्ट है और सारी चीजें आप यहाँ पे देखने को मिल रही है, ये सब चीजें कस्टमाइज होती है एलिमेंटर से, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे ये कस्टमाइज वाला पेज ओपन हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास कस्टमाइजेशन के बहुत ऑप्शन देखने को मिलते हैं, बहुत ही बढ़िया कस्टमाइजर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। ऐसे कि जनरल ऑप्शंस है, पोस्ट पेजेस एंड पोस्ट है और वर्डप्रेस डिफॉल्ट है। अब जैसे कि इसमें साइट आइडेंटिटी में जाएंगे हम, यानी कि हमारा साइट आइकन वगैरह रहता है, ये वाला जो आइकन है ये हम यहाँ सेट कर सकते हैं। हमें अपना साइट आइकन डिसाइड करना होगा कि क्या रखना है। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर हम देखें सेलेक्ट फाइल्स, और यहाँ पर ये 512 बाई 512 का ये मेरा फाइव आइकन है जो मैंने अपने ब्लॉग के लिए बनाया था। अगर मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर दूँ तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ऊपर देखो, यहाँ पर आपको आइकन चेंज हो चुका है ये, ठीक है। तो ये मेरा फाइव आइकन हम इस तरीके से यहाँ पे लगा सकते हैं और मैं इसको एक बार पब्लिश कर दूंगा। पब्लिश करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे कि हमारी जो साइट है, ठीक है, जो अभी इस तरीके से दिख रही है, और यहाँ पर ऊपर आपको ये वेब का आइकन दिख रहा है। मैं इसको जैसे रिफ्रेश करूंगा, यहाँ पर हमने जो फाइव आइकन लगाया है वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अगर कैशे नहीं होगा तो ठीक है, कैशे नहीं है तो ये अपडेट हो चुका है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा फाइव आइकन शो हो रहा है। तो मैं एक बार इसको रिमूव कर दूंगा कि क्योंकि ये मेरा अपना फाइव आइकन है मेरे ब्लॉग के लिए, तो मैं नहीं चाहता कि इसको गूगल इंडेक्स कर लें अभी, और मैंने इंडेक्सिंग ऑन ऑन कर रखा है, ठीक है। तो चलिए बैक कर लेते हैं। अब क्या है कि अब हम जाएंगे मेन्यूज में, जैसे कि अभी आप देख सकते हो ये सारे मेन्यूज है। अभी हम देखेंगे मेन्यू वन, इसके अंदर हमारे पास होम है, अबाउट है, सर्विसेज है, व्हाट वी डू है, यानी कि आप देख सकते हो व्हाट वी डू आ गया होवर करने पे, case study detail, case studies में, और टेस्टिमोनियल्स, ब्लॉग और करियर। अब मान लो कि मैं चाहता हूँ कि करियर पहले आ जाए, ब्लॉग बाद में चला जाए, क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट करियर है और ब्लॉग थोड़ा सा है। तो मैं क्या करूँगा, इसको करियर को ऊपर ड्रैग कर दूंगा और आप देख सकते हो यहाँ पे करियर ऊपर चला गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार पब्लिश पर क्लिक कर देंगे, ठीक है, पब्लिश हो गया। अब हम क्या इसको रिफ्रेश कर लेंगे तो ये करियर पहले आ जाएगा और ब्लॉग बाद में चला जाएगा। तो देख लेते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे करियर पहले आ गया, ब्लॉग बाद में हो गया। तो इस तरीके से आप जो है चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। ये मेन्यू, अब इस मेन्यू के आइटम में आपको कोई भी नई चीज ऐड करनी है तो आपको ऐड आइटम्स पे क्लिक करना है, और अगर आप एक नया लिंक बनाना चाहते हो तो लिंक बना सकते हो, कस्टम लिंक्स क्रिएट कर सकते हो, आप चाहो तो पोस्ट क्रिएट कर सकते हो और उस पोस्ट को आप मेन्यू में लगा सकते हो। जो भी आप करना चाहते हो वो चीजें आप यहाँ से कर सकते हो। तो मैं एक बार इसको बैक कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके अलावा है हमारे पास विगेट्स है, जो भी आप विगेट्स लगाना चाहते हो साइड बार में, ऐसी चीज जो करना चाहते हो वो सारी चीजें आप विगेट्स में करते हो। होम पेज सेटिंग, आप चाहते हो कि अगर आपका जो होम पेज है वो लेटेस्ट पोस्ट का पेज हो तो आप वो सेट कर सकते हो कि आपके लेटेस्ट जो पोस्ट है वो होम पेज पे दिखाई दे जाए, ठीक है, जो आप देख सकते हो। देखिए अभी इस तरीके से हो गया, ये चीज आप कर सकते हो, या फिर एक स्टैटिक पेज आप रख सकते हो जो कि बिल्कुल पहले जैसा हो जाएगा, ठीक है। ये एक स्टैटिक पेज है जो एलिमेंटर बना है, तो हम इसको वापस बैक कर लेंगे। अब आता है जनरल ऑप्शंस, जिसके अंदर हमें लेआउट्स देखने को मिलते हैं, कलर्स देखने को मिलते हैं, हेडर, फुटर, टाइपोग्राफी, एसईओ, ये सब चीजें जो है हमें यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम ये सारी चीजें जो है वो एडिट करते हैं। सोशल मीडिया नेटवर्क, आपको जहाँ पर भी आइकन्स वगैरह लगाना है फेसबुक, ट्विटर के, वहां पर आप उसको लगा के उस पर अगर आप लिंक देना चाहते हो तो आप लिंक दे सकते हो, जैसे कि ये है फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपके Facebook पेज, आपके यूट्यूब चैनल, आपके इंस्टाग्राम आईडी, आपका ट्विटर आईडी का जो यूआरएल है वो आपको देना है यहाँ पर, और आप उस चीज़ को लगा सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम भी हो गया। अब ये तो हो गया जो बेसिक कस्टमाइजेशन होता है, मतलब आपके ओवरऑल साइट का जो बेसिक कस्टमाइजेशन होता है वो आप इससे कर सकते हो, ठीक है। आपका मेन्यू का बैकग्राउंड, ये सारी चीजें जो है आप यहाँ पे कर सकते हो। लेकिन ये जो इमेजेस है, ये टेक्स्ट है, ये सब चीजें आप यहाँ से एडिट नहीं कर सकते, ठीक है। आप ओवरऑल साइट का डिजाइन और ओवरऑल साइट का फॉन्ट, सारी चीजें आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, लेकिन इन चीजों को आप यहाँ से चेंज नहीं कर सकते। तो क्या करेंगे हम, इसको एक बार के लिए क्लोज कर देंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। तो अब हमारा जो मेन टास्क है वो ये है कि हम अपने साइट का जो मेन डिजाइन है, जो कि ये है, जो इमेजेस है, ये जो कुछ भी कंटेंट आपको यहाँ पे दिख रहा है, इन सब चीजों को हमें एडिट करना है। तो कैसे करेंगे वो हम अब आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए जाएंगे हम आ, यहाँ पर पेजेस में। सबसे पहले हमारे पास है होम पेज, जो आप अभी सामने देख रहे हो। इसको हम क्लिक करेंगे एडिट विद एलिमेंटोर, ठीक है, क्योंकि वेबसाइट जो है एलिमेंटोर पे बनी हुई है, तो एडिट विद एलिमेंटोर पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। अब एलिमेंटोर ओपन हो रहा है यहाँ पे, तो हम एक बार के लिए इसको क्लोज कर देंगे, हम इसको अभी क्लोज कर देंगे और अब हमारे पास सारा एडिटिंग सेक्शन आ गया है। तो आप देख सकते हो हर एक चीज को हम यहाँ से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले, सबसे पहला जो ये टेक्स्ट आप देख रहे हो यहाँ पे, moving enterprises to the digital era, ठीक है, moving enterprises to the digital era. अब मैं चाहता हूं कि इस टेक्स्ट को थोड़ा सा ऑल्टर किया जाए, मतलब इसको थोड़ा सा हम चेंज करेंगे, moving enterprises to digital era. तो यहां पर आप कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हो, बिगिन your journey now, ठीक है। तो हमने ये चीज यहाँ पर सेट कर दिया और अपडेट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप कुछ भी चेंजेस करते हो आपको उसके बाद अपडेट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पर आ गया बिगिन योर जर्नी नाउ, ये भी यहाँ पर ऐड हो गया है, ठीक है। तो ये हमने कर दिया। अब इसके बाद आता है ये नीचे जो लाइन है, stay ahead of your competition with smart app, sites and software, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको चेंज कर सकते हैं। अगर आप कुछ भी ऐड करना चाहते हो सॉफ्टवेयर, जैसे कि मान लो कि मैं इसको साइट्स नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे वेबसाइट्स लिखा हुआ आ जाए, ठीक है। तो मैंने इसको चेंज कर दिया। अब मैं अपडेट पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो अब ये यहाँ पे रिफ्रेश कर लेंगे तो यहाँ पे साइट्स की जगह वेबसाइट्स लिखा हुआ आ जाए, तो देख सकते हो वेबसाइट लिखा हुआ आ गया। अब गाइस ये भी व्हाइट कलर है, ये भी व्हाइट कलर है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि इसका कलर चेंज हो जाए, मैं इसको कलर चेंज करना चाहता हूँ। तो गाइस अब क्या होगा, यहाँ पर हमें व्हाइट कलर दिख रहा है, यहाँ से हम टेक्स्ट तो हमने चेंज कर लिया, लेकिन हम यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं, कर तो डेफिनेटली सकते हैं, लेकिन इन सब चीजों को करने के लिए लेफ्ट साइड में भी ऑप्शन मिलता है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप टेक्स्ट को यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, जो मैंने यहीं से डायरेक्टली चेंज कर दिया था, अब यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। और कलर चेंज करने के लिए क्या करते हैं, मान लो कि मुझे इस टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, स्टे अहेड का ये छोटा वाला जो टेक्स्ट है इसका क्लिक करते ही ये टेक्स्ट यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर ऊपर जाना है स्टाइल में, यहाँ पर कंटेंट है, स्टाइल है और एडवांस है, ठीक है। हम स्टाइल में जाएंगे, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर हमें टेक्स्ट कलर निकला है, तो हम टेक्स्ट कलर पर क्लिक करेंगे। तो मैं चाहता हूँ ये रहे थोड़ा सा लाइट रेड कलर का, ठीक है, ये मैंने कर दिया। और अब अपडेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिफ्रेश करते ही यहाँ पे इसका कलर चेंज हो गया। तो गाइज अब थोड़ा ज्यादा बेटर लग रहा है, ठीक है। तो आपको ये जो साइड में ये ऑरेंज कलर का वगैरह जो आपको शेड दिख रहा है उसका उसका कुछ मैच कर रहा है ये, ठीक है। तो आप चाहो तो कोई ऑरेंज कलर भी यहाँ पे रख सकते हैं। अब इसके बाद आता है शेड्यूल है मीटिंग वॉच वीडियो, ठीक है। अब इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पर ध्यान से देखना, हमें यहाँ पर इसका टेक्स्ट चेंज करना है, हमको ये आइकन चेंज करना है, हमें इस टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, हमें इस बटन का बैकग्राउंड कलर चेंज करना है, इसका होवर का कलर चेंज करना है। तो ये सारी चीजें चेंज हो सकती है। कैसे करते हैं मैं बताता हूँ आपको। देखो सबसे पहले जाएंगे, अब हमें चाहिए इस बटन पे, बटन को चेंज करना, तो बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो अब क्लिक कर दिया है, तो अब आप देख सकते हो शेड्यूल है मीटिंग, इसमें लिखा हुआ है शेड्यूल है मीटिंग, शेड्यूल है मीटिंग, ए हटा देंगे हम यहाँ से, सिर्फ शेड्यूल मीटिंग रखेंगे हम, ठीक है। तो हमने ये टेक्स्ट को इस तरीके से चेंज कर लिया। अब मैं चाहता हूं कि इस टेक्स्ट पे कोई क्लिक करे तो इसको कहाँ लेके जाना है, तो मान लेते हैं हम एक बार के लिए हमारे इस वीडियो का लिंक कॉपी कर लेंगे। तो कोई भी इस बटन पर क्लिक करे तो हमारे यूट्यूब वीडियो पे जाना चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए लिंक की जगह हैश लिखा हुआ, हैश का मतलब होता है क्लिक करने पे होम पेज पे ही रहेगा, ठीक है, जिस पेज पे है उसी पेज पे रहेगा। तो हम हैश की जगह हमारा यूट्यूब चैनल का, यूट्यूब वीडियो का लिंक दे देंगे, ठीक है। तो हम कर देंगे पेस्ट, तो ये जो यूट्यूब वीडियो का लिंक है यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब इस बटन में कोई भी क्लिक करेगा तो हमारा यूट्यूब वीडियो प्ले हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब ये हो गया है। अब इस बटन का हमें कलर चेंज करना है, तो जैसा कि मैंने आपको कहा था आप टेक्स्ट चेंज कर सकते हो यहाँ से कंटेंट से, लेकिन कलर चेंज करने के लिए आपको जाना पड़ेगा स्टाइल में, ठीक है। तो अब हम आ गए स्टाइल में, तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट कलर है जो कि व्हाइट पे सेट है, ठीक है। तो अभी चलिए देखते हैं यहाँ पर, अब ये रेड कलर में हमने सेट कर दिया है और एक बार के लिए हम इसको अपडेट करेंगे। हमें कुछ चेंजेस देखना है यहाँ पर एग्जैक्टली क्या चीजें कैसे काम कर रही है। तो हमने इसको चेंज पे क्लिक कर दिया, अब इसको रिफ्रेश कर देंगे। अब शेड्यूल मीटिंग की जगह शेड्यूल मीटिंग हो जाएगा और आप देख सकते हो ग्रीन में रेड कलर आ रहा है, लेकिन होवर करने में बैकग्राउंड का सेम कलर है और व्हाइट शो हो रहा है, ठीक है। चलिए अब इस ग्रीन में ये रेड दिखाई नहीं दे रहा है प्रॉपरली, तो हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे इसमें, तो हम उसको चेंजेस को करेंगे, ठीक है। तो अब हम इस बटन पे वापस क्लिक करेंगे, सॉरी बटन ऊपर से नीचे से ऊपर चला गया, ठीक है। अब हम इस बटन पे क्लिक करने के बाद अब हम चाहते हैं कि इसका जो बैकग्राउंड है, इस बटन का जो बैकग्राउंड है वो चेंज हो जाए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम बटन के बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। आ, यहाँ पर हमने कलर में गए और बैकग्राउंड कलर को व्हाइट कर दिया। अब इस व्हाइट में ये रेड अच्छी तरीके से दिख रहा है, तो हम एक बार इसको वापस अपडेट कर देंगे और यहाँ पर इसको रिफ्रेश करके देखेंगे। तो अब आप देखना व्हाइट पे ये रेड बहुत अच्छे तरीके से दिख रहा है। होवर करने पे टेक्स्ट व्हाइट हो रहा है और बैकग्राउंड ब्लू ही रह रहा है, जिसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है, बहुत बढ़िया लग रहा है, हमें इसको चेंज करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हो तो कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए अब चले जाएंगे हम यहाँ पर, ये हमने इस चीज को चेंज कर दिया। अब हमें इस आइकन को चेंज करना है। अब देख सकते हो यहाँ पर ये आइकन भी है, ठीक है। तो इस आइकन को भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हमें देखना पड़ेगा कि जो आइकन का ऑप्शन है वो यहाँ पे कहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कंटेंट में आए और ये रहा आइकन। तो यहाँ पर हमें आइकन, जैसे कि ये वाला आइकन नहीं चाहिए था, हमें कोई आइकन नहीं रखना, तो ये रख दिया, अपलोड एसवीजी ये कर दिया और आइकन लाइब्रेरी पे क्लिक किया। तो अब हम उस एरो की जगह पर रखेंगे कोई दूसरा आइकन, फॉर एग्जाम्पल ये जैम रख देंगे और इंसर्ट पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये जैम का आइकन आ गया है, ठीक है। तो ये हमने इस तरीके से आइकन को चेंज कर दिया। आपको आइकन लाइब्रेरी पे क्लिक करना है तो आइकन्स आ जाएंगे अलग अलग, ठीक है। अभी जैसे फिर से हम कोई दूसरा आइकन रखना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये आधे चांद का रख लेते हैं, तो आप देख सकते हो ये ये आइकन सेट हो गया, ठीक है। मुझे आधा चांद इतना पसंद नहीं है, हम इसे एप्पल का रख देंगे, ठीक है। <laughs> सो, ये हमने यहाँ पर सेट कर दिया है, ठीक है। अब क्या है कि आ, इतना काम हमने कर दिया है। अब क्या करेंगे कि हम इसको हॉवर करने पर हमें यहाँ पर ब्लू कलर बैकग्राउंड में दिख रहा है और टेक्स्ट व्हाइट हो जाता है, रेड का टेक्स्ट व्हाइट हो जाता है और बैकग्राउंड व्हाइट की जगह ब्लू हो जाता है। तो ये कैसे चेंज करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक किया हमने, फिर से बटन पे स्टाइल में गए, यहाँ पर आप देख सकते हो नॉर्मल दिख रहा है, ठीक है। इस पर हॉवर पे क्लिक करेंगे और टेक्स्ट कलर जो कि हमने देखा यहाँ पर व्हाइट है, तो हम इस व्हाइट को कर देंगे, फॉर एग्जाम्पल हम इसको कर देते हैं ग्रीन, ग्रीन कर देंगे। आप देख सकते हो ये टेक्स्ट कलर ग्रीन हो गया, होवर पे, होवर पे ग्रीन हो रहा है, ध्यान रखना होवर पे ग्रीन हो रहा है, ठीक है। और बटन का कलर भी हमें चेंज करना है, ठीक है। बटन का कलर हम करेंगे, यहाँ पर अभी ट्रांसपेरेंट रखा हुआ है, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है कि हाँ अपन डेफिनेटली इसको ट्रांसपेरेंट रख सकते हैं, या फिर हम इसको कोई कलर दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इसको यहाँ लेकर आ जाए और उसके बाद हम चाहते हैं ब्लैक कलर सेट हो जाए, तो इसको ब्लैक में सेट कर दिया, तो हम होवर करते ही ब्लैक बैकग्राउंड में ग्रीन कलर का बहुत ही प्यारा लग रहा है, ठीक है। तो हम इसको सेट कर देंगे और सारा होने के बाद अपडेट पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए अब हम साइड वापस चेक कर लेंगे, रिफ्रेश कर दिया। अभी क्या दिख रहा है, बैकग्राउंड व्हाइट और टेक्स्ट रेड, होवर करने पर बैकग्राउंड ब्लैक और टेक्स्ट हो गया ग्रीन, ठीक है। इस तरीके से आप इस चीज को भी एडिट कर सकते हो। और इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये वीडियो प्ले हो जाएगा, जो कि हम हमने बैक कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये सारी चीजें एडिट कर सकते हैं। अब बाकी चीजों को भी देख लेते हैं।
तो हमने ये ऊपर के टेक्स्ट और अब जब मान लो कि इमेज चेंज करना है आपको, तो इमेज पे क्लिक किया। इमेज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देख रहे हो चूज इमेज का ऑप्शन आ रहा है, चूज इमेज पे क्लिक करेंगे तो अब आप उसकी जगह कोई भी इमेज सेट करना चाहते हो तो आप सिंपली उसको सेट कर सकते हो, ठीक है। इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर लो, नहीं तो अगर आप मान आप कुछ मान लो कि आपको दूसरा इमेज चाहिए, आप कोई दूसरा इमेज सेलेक्ट कर लो, ठीक है। उसको सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट पे क्लिक कर दिया, तो अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये दूसरा इमेज सेलेक्ट हो गया मेरा, ठीक है। तो अब हम इसको अपडेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिफ्रेश कर देंगे, तो भी आप देख सकते हो इस तरीके से हमारी दूसरी इमेज यहाँ पे सेट हो गई है, ठीक है। तो हमने ये भी यहाँ पे सेट कर दिया, तो कोई आ, बहुत बड़ा डिफिकल्ट टास्क नहीं है ये, ठीक है। तो हमने ये चीज भी यहाँ पे कर दी है। अब नीचे ये सब चीजें हैं तो इनको भी देख लेंगे हम। नीचे आ जाते हैं तो आप देख सकते हो इस टेक्स्ट पे क्लिक किया तो लेफ्ट साइड में टेक्स्ट आ गया। अब इसे आठ हजार नहीं, हम चाहते हैं कि अठारह हजार है, ठीक है। तो हमने इसको अठारह हजार कर दिया, अपडेट पे क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो आठ हजार ही है, तो हम इसको रिफ्रेश कर लेंगे और ये हो जाएगा अठारह हजार, ठीक है। अब और नीचे ये आइकन्स है हमारे पास, जो भी आइकन्स आप हटा के अपने खुद के आइकन्स रख सकते हो। फिर से वही करना है, चूज इमेज करो और जो आइकन लेना है वो लो और आपको सेट कर सकते हो, ठीक है। वैसे ही हर एक चीज यहाँ पर हम नीचे आ गए, हम ये टेक्स्ट है इसको कंप्लीट सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन इसको चेंज कर सकते हैं। क्लाउड एंड डेवऑप्स, यहाँ पर आप इस आइकन को चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये सारी चीजें इस तरीके से एडिट हो जाएगी। जैसे इनमें से आपको किसी चीज को चेंज करना है तो ये देखिए ये टेक्स्ट ये रहा, इसके टाइटल ये रहा, ठीक है। हर एक चीज को यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो और हर एक चीज जो आप यहाँ पे आपको दिख रही है सब कुछ आप अपने बहुत ही इजीली आप एडिट कर सकते हो। सिर्फ आपको क्लिक करना है उस एरिया पे और आपको आगे काम करते चले जाना है, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आप पूरे साइट में जो कुछ भी है आप उस हर एक चीज को आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। सॉरी, आप इस हर एक चीज को आप इस तरीके से यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जो भी चीज आपको एडिट करनी है उस पर सिंपली आप क्लिक करो, ठीक है, और उस चीज को आप चेंज कर दो, ठीक है। ये चीज आप अपने पर्टिकुलर पेजेस में जाके एडिट कर सकते हो। अगर मान लो कि आपको अबाउट पेज का कुछ एडिट करना है तो आपको अबाउट पे अबाउट वाला पेज ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। अभी जैसे कि ये हमारा पेज हुआ, आ, ये हम अभी तक होम पेज को एडिट कर रहे थे। मान लो आपको अबाउट पेज को एडिट करना है तो एडिट विद अबाउट पेज के एडिट विद एलिमेंटर को ओपन करना पड़ेगा और उस अबाउट पेज को आपको एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीजें ऐसे काम करती है। पूरे साइट का एक साथ आप यहाँ पे एडिट नहीं कर सकते, आपको हर एक पेज में जाकर उस पेज के कंटेंट को चेंज करना होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये अबाउट पेज है, इस अबाउट पेज में जो भी एडिट करना है अब आप कर सकते हो, क्योंकि हमने अबाउट पेज का एडिट सेक्शन ओपन कर दिया है और हम इसको एडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि सारी चीजें आपको समझ में आ गई है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और वेब होस्टिंग का जो डिस्काउंट लेंगे जिसमें आपको 75% का डिस्काउंट मिल रहा है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसे डायरेक्ट परचेज कर सकते हो। और अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि हमें इससे और आगे वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है और लाइक से खुशी भी मिलती है, मतलब एनर्जी मिलती है काम करने की, ठीक है। तो वो आपको वीडियो अच्छा लगा, कुछ फायदा मिला है तो आप जरूर करें, ठीक है। और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रख लें, ताकि जब भी हम इस तरह कोई भी वीडियोस अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको आगे भी टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।